देखिए यहाँ पर हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट derivation देखेंगे और जो derivation है वो है universal law of gravitation का। और हम लोग इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि यहाँ पर हम लोग Kepler's law के थ्रू इस derivation को करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ और आपको समझनी है, पहले तो डायग्राम आपको बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डायग्राम में अगर आप देखें तो सेंटर पे एक मास रखा है, ये कैपिटल एम है, ये सन का मास है, और ये जो आप साइड में देख रहे होंगे छोटा सा मास, ये स्मॉल एम है, ये प्लैनेट का मास है। और प्लैनेट क्या करता है, घूमता है, रिवॉल्व करता है किसके अराउंड, सन के अराउंड। अब जो पाथ होता है, जिस पाथ पे घूमता है वो इलिप्टिकल होता है, लेकिन हम लोग ने क्या मान लिया, अप्रॉक्सीमेटली सर्कुलर मान लिया है। तो आपको पता होगा इस मास मतलब प्लैनेट और सन के बीच में एक फोर्स लग रहा होगा, और उस फोर्स को क्या कहा जाएगा, उस फोर्स को कहा जाएगा gravitational force, ठीक है। एक और फोर्स लग रहा होगा अंदर की ओर जिसको कहेंगे सेंट्रिपिटल फोर्स, ठीक है। और होता क्या है, सेंट्रिपिटल फोर्स और gravitational force क्या होते हैं, दोनों बराबर होते हैं। अब देखिए है क्या, जो universal law of gravitation है, इससे हम लोग को यही फोर्स तो फाइंड आउट करने को मिलता है, इसी का तो फॉर्मूला मिलता है। तो हम लोग क्या करें, अगर सेंट्रिपिटल फोर्स का फॉर्मूला कैलकुलेट कर लें तो हम लोग को gravitational force का भी फॉर्मूला वहीं से मिल जाएगा। तो सेंट्रिपिटल फोर्स होता क्या है, सेंट्रिपिटल फोर्स का अगर आप फॉर्मूला देखेंगे तो होता है एम ओमेगा स्क्वायर आर, ठीक है। M omega square R is the formula of centripetal force. अब ये ओमेगा क्या है, तो एम कौन सा मास है, स्मॉल एम है। स्मॉल एम क्यों लिया, क्योंकि जो चीज़ घूम रही है उसी का तो मास लेंगे। घूम कौन रहा था, प्लैनेट, तो प्लैनेट का मास ले लिया। ओमेगा क्या है, इसको बोलते हैं एंगुलर स्पीड। किसकी एंगुलर स्पीड है, तो इसी के रिवोल्यूशन की एंगुलर स्पीड है, मतलब प्लैनेट के रिवोल्यूशन की एंगुलर स्पीड है। आर क्या है, ये रेडियस है। किस रेडियस, आप समझिएगा पाथ का रेडियस है, जिस सर्कुलर पाथ में प्लैनेट घूम रहा है उसका रेडियस है। अब क्या करिए, ओमेगा जो है, ओमेगा का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई अपॉन टी होता है। यहाँ पुट कर दीजिए टू पाई अपॉन टी को, ठीक है। जो टू पाई अपॉन टी आपने यहाँ पर ओमेगा की वैल्यू निकाली, वो क्या करनी है हमको, इस पॉइंट पे पुट कर देनी है। पुट करते हैं, देखते हैं क्या मिलता है। तो देखो कुछ ऐसे मिल जाएगा कि जो फोर्स होगा that will be equal to M into, अब ओमेगा स्क्वायर है याद रखिएगा, तो ओमेगा स्क्वायर जब करेंगे तो टू पाई बाई टी का होल स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है, इतना हो गया। अब हम लोग क्या करते हैं, इस पॉइंट को यहाँ पर मिटाएंगे और उधर की ओर बाकी derivation करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसके बाद आपको ये समझना है, इसको अगर थोड़ा और सॉल्व किया जाए कुछ इस तरीके से आ जाएगा, फोर्स बराबर एम इंटू, इसको खोल सकते हैं ब्रैकेट को, तो फोर पाई स्क्वायर आ जाएगा, इंटू आर आ जाएगा, होल अपॉन क्या आ जाएगा, टी स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, टी स्क्वायर आ गया। अब देखिए यहाँ पर केपलर लॉ यूज़ किया। केपलर लॉ क्या कहता है, केपलर का तीसरा लॉ कहता है टाइम पीरियड का whole square directly proportional to R का क्यूब होता है, सेमी मेजर एक्सिस का होल क्यूब होता है।
आपको यहाँ पर भी दिखाई पड़ रहा होगा टी स्क्वायर, तो हम लोग क्या करेंगे, टी स्क्वायर को पहले लिख देंगे बराबर के आर क्यूब। देखिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का जब भी साइन हटाया जाता है तो क्या करते हैं, एक कांस्टेंट लगाते हैं, उसको हम लोग ने के मान लिया। तो टी स्क्वायर की जगह क्या रख दिया, के आर क्यूब रख दिया। अब इस टी स्क्वायर की वैल्यू कहाँ पुट करेंगे हम लोग, इस जगह पे पुट करेंगे। तो देखिए फोर्स का एक और नया फॉर्मूला बन जाएगा, क्या, फोर्स बराबर, ठीक है, फोर्स बराबर देखिए क्या बन जाएगा, m into four pi square as it is उतार दीजिए। मल्टीप्लाई किससे करेंगे, मल्टीप्लाई are है तो आर ही रहने दीजिए, अपॉन क्या करेंगे, टी स्क्वायर था तो टी स्क्वायर की जगह क्या रखेंगे, के आर क्यूब रखेंगे। के क्या है, कांस्टेंट है एक, ठीक है, ये हो गया के इंटू are का क्यूब हो गया। अब आपको दिखाई पड़ रहा होगा ऊपर एक आर है, नीचे तीन आर है, तो कट देंगे तो दो आर बचेगा। तो इसको और आसान भाषा में कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि m into four pi r four pi square into, इसको यहाँ से हटा दें और इसकी जगह आर क्यूब किया क्या लिख दें, आर स्क्वायर लिख दें। ये तो आपको समझ में आ गया होगा, बेसिक से हम लोग ने किया। तो यहाँ से हम लोग को फोर्स का फॉर्मूला एक मिल गया। अब देखिए इस फॉर्मूले में एक छोटी सी बस एक दिक्कत आ रही है, क्या आ रही है, हमको स्मॉल एम मिल गया, इसका मतलब जो फोर्स है, ठीक है, जो फोर्स लग रहा था दोनों बॉडीज़ के बीच में, वो प्लैनेट के मास पे तो डिपेंड करता है, लेकिन आपको ये पता होगा ये जो फोर्स होना चाहिए केपलर मतलब न्यूटन के हिसाब से मास ऑफ सन पे भी डिपेंड करना चाहिए। अब ये तो आया नहीं तो ये कहाँ से आएगा, तो आपको दिखाई पड़ रहा होगा फोर पाई स्क्वायर अपॉन के, ठीक है, तो फोर पाई स्क्वायर अपॉन के जो है ये भी क्या है, एक कांस्टेंट है, और इसी की वैल्यू जो होती है वो capital G into mass of sun के बराबर होती है। अब ये वैल्यू तो कभी चेंज नहीं होगी, ना ही ये वैल्यू कभी चेंज होगी, इसीलिए ये वाली वैल्यू पूरी क्या होगी, कांस्टेंट होगी, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग क्या किया, फोर पाई स्क्वायर अपॉन के की जगह क्या लिख दिया, कैपिटल जी इंटू एम रख दिया। अब क्या करिए, इस जगह पे पुट कर दिए तो देखिए फोर्स का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, फोर्स का फॉर्मूला बन जाएगा, देखिए four pi square upon K की जगह रख देंगे capital G into capital M, ठीक है, इंटू स्मॉल एम, क्योंकि आ ही गया था फॉर्मूले में, तो ये बचा स्मॉल एम, और क्या बचा, आर स्क्वायर बचा। तो यहाँ से देखिए हम लोग को सेंट्रीपिटल का फॉर्मूला मिल गया, और यही फॉर्मूला किसका है, यही फॉर्मूला आ जाएगा gravitational force between the two bodies का। तो देखिए हमारा universal law of gravitation यहीं से स्टेट हो सकता है कि जो gravitational force है बिटवीन द टू बॉडीज वो दो चीज़ों के मास पे डिपेंड करता है, मास ऑफ सन पे और मास ऑफ रिवॉल्विंग बॉडी या प्लैनेट पे, और साथ ही साथ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है square of centre distance between them. जैसे सन था, ठीक है, और ये प्लैनेट था, मान लीजिए इस तरीके को कुछ पाथ अडॉप्ट कर रहा था ये, तो ये जो रेडियस है, ठीक है, रेडियस ऑफ पाथ के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, लेकिन स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो वही देखिए हम लोग ने यहाँ पर प्रूफ कर दिया कि जो gravitational force है this is capital G into capital M into small m, ये मास ऑफ सन है और ये मास ऑफ प्लैनेट है, अपॉन आर स्क्वायर, ठीक है। तो इस तरीके से derivation आसानी से हो गया। इसके अलावा और भी कई सारे डेरिवेशंस हैं जो हम लोग ने प्लेलिस्ट में लगाए हैं, वो आप लोग जाके देख सकते हैं। और आपको लगता है कि कोई ऐसा derivation है जो अभी भी नहीं कराया गया है तो आप लोग उसको कमेंट बॉक्स में लिख के बता दीजिएगा, उसका हम लोग derivation आपको प्रोवाइड कर देंगे वीडियो के फॉर्म में, ठीक है। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।